हलो एपरिवेन गूड मॉर्निंग कैसे हैं आप सबी लोग तो मैंने मॉर्निंग का ये व्यू दिखाया आपको तो अभी लग बग साड़े च्या का टाइम हो रहा है तो मैं छत में थोड़ी टहलने के लिए गई थी तो मैंने थोड़ा सोचा कि आप लोग को यहां का व्यू आप लोग इंजोई कीजिए और बताएं कैसे हैं आप सभी लोग और आज मैं जो वीडियो सेर कर रहे हूं कोई व्लोग सेर नहीं कर रहे हूं मैंने कल साम को कुछ बनाये था आप लोग को तो वही दिखा रहे हूं मैं मेरे पास काफी टाइम से था यह कपड़ा रखा हुआ और शूट का ही कपड़ा है और मुझे ज़्यादा पसंद नहीं लगा और मैंने ऐसे रखा था काफी टाइम से तो मैंने सुचा मैं इस पर ही देख लेती हूं अपने लेक पला जो क्योंकि मैं मार्केट से लाई थी अपनी मन पसंद का मल्टी कलर का उसमें बहुत सारे कलर थे किसी भी सूट के साथ चाल सकता है लेकिन वो मेरे पे फिट नहीं आया और वो आ गया बेटी की काम यह दिखो यहां पर पड़ाई कर रहे हैं कि कैसे लगा रखिष ने कह रहे हैं हेर हैं की टक कर रही हूं मैं ल यहां पर मैं अपने लिए बना रही हूं और पता नहीं कैसे बनेगा पहले बनाया था मैंने वो दिखाया था मैंने एक वीडियो में वो भी उसी के काम का आया मैंने थोड़ा चोटा बना लिया था और अभी मैं यहां पर लगा रही हूं इस पर कटिंग करने के लिए निस इसको कटिंग करते हूं और फटा फट करके इस पर सिलाई मारके इलास्टिक लगा के फिर दिखाती हूं आप लोगों को तो ये देखे मैंने आप एक पर कर दिया है और ये प्यू मुझे बोल रही थी कि मम्मी आप फॉन पर देख लो आज के बच्चे देखो मैं कहीं पर कन्फूजन हो रही तो यह आप पर पढ़ाई करें बोल्डी फॉन पर वीडियो देख लो ना आजाएगा आपके समझ में तो हो गई इसकी कर्टिंग और पंखा चल रहा है तो यह उड़ रहा है पतला कपड़ा है तो मैंने उसके उपर में गिलास सीजर बहुत सारा सामान रखा हुआ है और यहां पर हुरी है इसकी सिलाई सलवार में तो टाइम लगता है आप लोगों को पता है और पलाजो वो तो बहुत जल्दी तयार हो जाता है इतनी टाइम नहीं लगता है उसमें ते दिकत नहीं होती है सलवार भी प्लेटे बनाने होती है कटिंग में भी थोड़ा टाइम लगता है तो यह जो मैंने बनाई इसमें जल्दी बन गया था और यह सही बना मेरी नाप का पहले वाले बिल्कुल छोटे हो गई थे दोनों के दोनों प्राप्ति के काम के आए वो पहनती भी है उसको कल की वीडियो में देखा आपने ग्रीन कलर का उसने पहन रखा था तो यह देखिए मैंने पहन भी लिया है इस पर एलास्टिक लगा के और काफी अच्छा लग रहा है मुझे आप लोग बताइएगा आपको कैसा लगा